hello friends, कैसे हैं आप सब? तो थंबनेल देखकर कुछ पता नहीं चल रहा, लेकिन पता है कि daughters day निकला है, व्लॉग उसी का होगा। और आज मैं आप लोगों को बताती हूँ कि वैसे हमने जिम ज्वाइन कर रखी है, मैंने पिछले वाले एपिसोड में बताया था आपको। तो इतना थकान हो जाती है, सुबह से सुबह हम लोग जिम जाते हैं, फिर स्कूल जाते हैं, फिर उसके बाद आते हैं, उसके बाद जो मौली है, मेरी मम्मी है और जो बाकी सारा घर का काम वो भी संभालते हैं, तो इतनी थकान हो जाती है कि आके सो जाते हैं। और सोने के बाद अभी बस थोड़ी देर पहले उठी हूँ, मम्मी को चाय बना के दी है और मैंने चाय पी है। बस इतनी ही, इतने ही काम में मतलब पूरा दिन हो जाता है और उसके बाद वीडियो बनाने की इच्छा नहीं करती। लेकिन मैंने सोचा daughters day निकला है तो जो मेरी लड़कियां हैं उनके लिए और जिनके लड़कियां हैं उनके लिए मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। चाहे थकान हो रही है, मैंने कुछ नहीं करा, बस ऐसी कैसी बैठ गई, क्योंकि अपन ज़्यादा कुछ करते वीडियो के लिए तो फिर बनाने की इच्छा नहीं करती, क्योंकि इतनी हिम्मत ही नहीं है कुछ करने की, तो ऐसी कैसी बैठ गई हूँ। तो मैं आज बताऊँगी कि daughters day निकला है, मेरे तीन लड़कियाँ हैं, उसी पे मुझे याद आया कि जिनके लड़कियाँ होती हैं उनको अभी भी कहीं-कहीं समाज में ऐसा माना जाता है और उन्हें इग्नोर किया जाता है। मतलब आ, सामने तो कुछ नहीं कहते, लेकिन पीछे से या कोई कोई तो सामने भी बोल देते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, जिनके भी लड़कियां हैं वो ये ना समझें कि हमारे लड़कियां हैं तो अब हम गुनहगार हैं या अपन गुनहगार हैं। नहीं, आप सामने वाले को प्रॉपर तरीके से अच्छे से साफ मना करके बोलिए, नहीं आप हमसे ऐसे नहीं कहेंगी कि तुम्हारे लड़की है, क्योंकि कोई गुनाह नहीं किया। मैं आपको बताती हूँ शुरू से। जब मेरे पहले लड़की हुई थी तब मेरे बैंक में नौकरी लगी थी, और उसके बाद दूसरी हुई थी तब भी मतलब बैंक में नौकरी तो थी लेकिन बहुत परेशानी हो रही थी। फिर मैंने नौकरी दोनों बच्चियों की वजह से छोड़ दी थी। उसके बाद फिर घर में बैठ गई थी मैं। और उसके बाद जब तीसरी डॉटर हुई थी तब मेरी उम्र काफ़ी हो चुकी थी, मतलब thirty two, thirty three, thirty four ऐसे कुछ समथिंग, थर्टी फाइव के समथिंग थी। तो थोड़ा ऐसा लग रहा था कि कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो मैंने दोनों बच्चियों को, उस टाइम बड़ी वाली नाइन्थ क्लास में थी और जो दूसरे नंबर की है वो उससे तीन साल छोटी है, तो वो सेवन्थ में थी। और दोनों को मैंने एक महीना छोड़ा और मेरे भैया के पास, भाभी के पास रहकर डिलीवरी कराई थी मैंने। बहुत साथ दिया था उन्होंने मेरा उस समय। भैया बैंक में है तो मार्च के महीने में हुई थी चुनमुन, तो क्लोजिंग चल रही थी, लेकिन उन्होंने उस टाइम भी छुट्टी ली थी मेरी वजह से, चुनमुन की वजह से। तो मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी, क्योंकि चुनमुन हुई थी तो बहुत थोड़ा सा टिपिकल मामला हो गया था, तो उन्होंने बहुत साथ दिया था मेरा।
लेकिन जब चुनमुन हुई थी तो तीसरी हुई थी तो ऐसा लगा था जैसे तो कि पता नहीं सन्नाटा छा गया था एकदम। लेकिन अब अब मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि पहले है ना, जब बच्चियाँ छोटी थी तो मुझे कहा जाता था, हर मोहल्ले में हम लोग रह के आए हैं, जहाँ भी रहते थे वहाँ पर मुझे नाम दिया जाता था teen chhoriyon wali। अरे कौन कौन नहीं आई वो? हाँ वही जिनके तीन छोरियाँ हैं, teen chhoriyon wali। तो बहुत बुरा लगता था। आपने देखा है थंबनेल में मैंने एक तरफ teen chhoriyon wali और एक तरफ teen betiyon wali लिखा था, लेकिन थंबनेल में मैंने उसको फिर मतलब क्रॉस क्रॉस सा कर दिया है उसको, क्योंकि लोगों का कुछ नहीं, लोग तो जो चलता है वही कहते हैं। <clears throat> ये जैसे मेरे पहले तीन थी, छोटी छोटी थी तो कुछ नहीं था, तो अरे तीन छोरियां हैं। लेकिन अब जब दोनों लड़कियां जॉब पे लग गई हैं और एक की अच्छे घर में शादी हो गई है तो कहते हैं तीन बेटियां हैं। तो लोगों की बातों का बुरा मत मानो, वो तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना। इसलिए अपना जो काम है, मुझे लगा कि नहीं, मुझे मेरी बेटी को संस्कारी बनाना है, अच्छा पढ़ाना लिखाना है, तो मैंने वो काम किया और आज मुझे उसका नतीजा, दोनों बेटियां बहुत अच्छे जॉब पर हैं। और मैं सच कह रही हूँ कि मुझे कभी भी नहीं लगता कि मेरे लड़का नहीं है। अ, दोनों ही मेरी ख्वाहिश इतने अच्छे से पूरी करती हैं और पहले से पहले मेरे लिए, अ, जो ही कुछ भी सामान की हो वो ऑर्डर कर देती हैं और मेरे पास जब मुझे मिलता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। घर की कुछ जिम्मेदारियां भी उठा रखी हैं उन्होंने, ताकि हम लोगों को ऐसा ना लगे कि लड़का नहीं है, और उसके पापा को भी बहुत अच्छा लगता है। तो बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो लड़कियाँ वाली हैं, जिनके दो या तीन लड़कियाँ हैं, वो कभी भी ऐसा ना समझे, बस अपने को उनके लिए त्याग करना पड़ेगा, उनको अच्छा पढ़ाना है, लिखाना है, उनमें संस्कार डालने हैं, तो सब कुछ अच्छा होगा। और बस अब मैं इतना ही कहना चाहती हूँ। तो मैं ये मेरी लड़कियों को भी नहीं पता है कि मैं ये वीडियो बना रही हूँ, वो जब देखेंगी वीडियो को तब उनको पता चलेगा। चुन और तो और चुनमुन को भी नहीं पता, वो आएगी तब देखेगी। तो मैं अपनी बेटियों को ही ये वीडियो एक तरह से गिफ्ट है कि हाँ, मैं तुम लोगों को पाके बहुत खुश हूँ। और जो भी है बेटियों वाली, वो कभी भी ऐसा ना समझे कि बेटियां हैं, कहाँ कमी है बेटियों में। मैंने मेरी मम्मी को रख रखा है और बहुत अच्छे से रख रखा है, बहुत अच्छे से जिम्मेदारी निभाती हूँ मैं। अ, कभी भी आपके ऊपर कोई काम आए तो सबसे पहले तो ईश्वर से, हे भगवान हम ये जिम्मेदारी अच्छे से निभाएं, ये मांगिए, देखना आपका काम सफल होगा, आप हर जिम्मेदारी अच्छे से उठाएंगे, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो पेट्स की हो, चाहे वो पेरेंट्स की हो, चाहे वो घर की हो, चाहे अपने खुद की हो। अभी जैसे जिम है, जिम जिम शुरू करने के पहले मैंने भगवान से, हे भगवान अच्छे से करवाना जो भी काम है, यदि हम कोई काम शुरू कर रहे हैं तो वो अच्छे से होगा तो अच्छा लगेगा, नहीं तो ऐसा लगता है कि अरे यार शुरू करा था लेकिन काम तो पूरा ही नहीं हुआ। तो जो भी काम शुरू करें उसके पहले भगवान से अपन पूरे दिल से यदि अपन उनसे मांगेंगे कि हे भगवान हमें जिम्मेदारी अच्छे से है, तो आ देखना आपका काम बहुत अच्छे से पूरा होगा। तो बस मैं आज इतना ही कहना चाहूँगी। लेकिन मैं हाँ चाहे कितनी भी थकी हुई रहूँगी लेकिन मैं वीडियो ज़रूर लाऊँगी टाइम टाइम पर, जो भी मुझे लगता है कि हाँ इस टाइम इसकी ज़रूरत है, इस टाइम इसकी ज़रूरत है। रोज़ रोज़ तो नहीं बनता है, मैं चाहती हूँ रोज़ डालूँ लेकिन रोज़ रोज़ नहीं हो पाता है। कभी मम्मी की दवाई का है, कभी मम्मी को डॉक्टर को दिखाना है, कभी मोली है, अभी बारिश का टाइम है तो वो पेट्स के भी खुजली वगैरह हो जाती है तो उनको भी डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है। तो काफ़ी सारे काम होते हैं। स्कूल में आजकल बच्चों के स्कूल खुल गए हैं, अब तो फिफ्थ फिफ्थ से वन तक के बच्चे भी आने लगे हैं, तो पूरा स्कूल भरा हुआ है और हम लोगों की भी ड्यूटी लगती है तो पूरा टाइम खड़े रहना पड़ता है, तो इतनी थकान हो जाती है कि ज़्यादा कुछ नहीं हो पाता। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि अपन वीडियो तो बनाएंगे जो, क्योंकि आप लोग देखते हैं, तो आप लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और अच्छा, बाय बाय, लाइक करना ना भूलना।